Hello friends, Neha's cooking and weight loss home remedies में आपका स्वागत है। आज हम बात करने वाले हैं हल्दी के बारे में। हल्दी के फायदे तो आप जानते ही होंगे कि हल्दी के कितने ज़्यादा औषधीय गुण हैं। हल्दी के बारे में तो हमें बड़े बुजुर्ग भी बताते हैं कि हल्दी का सेवन करने से हमारी जो कफ कोल्ड ठीक हो जाता है और साथ में कहीं चोट लगती है तो वहाँ भी हल्दी का अगर लेप किया जाए, हल्दी का दूध पिया जाए तो वो बहुत फायदेमंद है। तो आज तक हम इतना तो हम सब लोग जानते ही हैं, मतलब छोटे-छोटे बच्चे भी हैं वो इतनी बात जानते हैं कि हल्दी का दूध पीने से जो जख्म है वो ठीक हो जाते हैं। पर बात रही जो दूसरे फायदे हैं और जिन लोगों को इसका सेवन नहीं करना चाहिए और कितनी क्वांटिटी में करना चाहिए, आज हम इसके बारे में बात करना चाह रहे हैं। तो हल्दी का जो सेवन है वो चोट लगने पे किया जाता है। ये आप जानते हैं कि इसमें curcumin नाम का एंटी इंफ्लामेटरी एंड जो एजेंट होता है, ये एक एंटीऑक्सीडेंट भी है। ये जो क्या करता है, चोट को के घाव को बिल्कुल ठीक करता है। लेकिन अगर कोई मामूली खरोंच वगैरह है तब हम उस पर इसको लगा सकते हैं, लेकिन बहुत ज्यादा गहरे घाव हों तब हम हल्दी का यूज ना करें। लेकिन हल्दी का जो दूध है वो बहुत फायदेमंद है। अगर हम इसे रात में पीकर सोते हैं तो बहुत सारी समस्याएं दूर हो सकती हैं। तो जो हम बाजार में हमें जो कच्ची हल्दी मिलती है वो लाकर अगर हम इसमें थोड़ा सा उसको पीस के दूध में डालकर उबालें और उसके बाद अगर उसका सेवन करते हैं तो वो ज्यादा अच्छा है, क्योंकि जो बाहर की जो हल्दी आती है पीसी हुई उसमें कई सारी मिलावटी चीजें हो सकती हैं जो हमारी सेहत के लिए हानिकारक हो सकती हैं। तो इसलिए ज्यादा बेटर है कि हम कच्ची हल्दी लाकर उसे पीस कर फिर दूध में डालें और उबाल कर उसका सेवन करें, तो वो ज्यादा बेटर है। दूसरा, ये हाथ पैरों के दर्द के लिए बहुत फायदेमंद है, एंटी इंफ्लामेटरी होता है तो उसमें बहुत ये काम करता है। साथ ही ये कैंसर से भी प्रोटेक्ट करता है। जो पुरुषों में होता है प्रोस्टेट कैंसर और महिलाओं में ब्रेस्ट कैंसर है, उसको उसके लिए ये प्रिवेंशन का काम करता है, प्रोटेक्ट करता है उससे। हम ये नहीं कहते कि ये उसका क्योर है। जो आपका मेडिकेशन ट्रीटमेंट जो चल रहा है डॉक्टर की सलाह से वो तो आपको करना ही है, लेकिन ये है कि ये एक प्रिवेंशन का काम करता है। तो अपने डॉक्टर से तो सलाह लें ही, लेकिन ये एक बहुत अच्छी चीज़ है क्योंकि ये curcumin जो होता है एंटीऑक्सीडेंट होता है, तो ये कैंसर को कैंसर से प्रोटेक्ट करता है। और साथ ही इसका एक और यूज़ है कि ये हड्डियों को भी मजबूत करता है। अगर दूध में हम इसे डालकर पीते हैं तो कैल्शियम के अब्जॉर्प्शन को ये बढ़ा देता है, तो हड्डियों के मजबूती का भी ये काम करता है। और है कि ये पाचन को भी सुधारता है, जिनको गैस की, अपच की और साथ में जिनको डायरिया की दिक्कत है उसके लिए ये बहुत फायदेमंद है। अगर ये एक, एक अमाउंट में लिया जाए, लिमिटेड क्वांटिटी में लिया जाए तो ये इसके बहुत ही फायदे हैं। तो इसकी क्वांटिटी मैं आपसे डिस्कस करूंगी। और ये है कि अर्थराइटिस, जिनको जॉइंट्स की प्रॉब्लम है उसमें भी ये बहुत अच्छा है, तो उसमें हमें यूज करना चाहिए।
और साथ में ये रक्त को भी प्यूरिफाई करता है, रक्त में विषैले जो तत्व हैं उसको बाहर निकालता है। साथ ही हल्दी क्या है, खून को पतला करने में बहुत ही काम करती है, इसलिए जो हृदय के रोगों के लिए भी ये बहुत अच्छा है। ये जो रक्त को पतला करके रक्त का प्रवाह धमनियों में से बढ़ा देता है और इसलिए हृदय रोगों के लिए भी बहुत अच्छा काम करती है। और साथ में ये तो आपको पता ही है कि शादी ब्याह में हम क्या होता है, जो हल्दी को वो चेहरे का, चेहरे पर लेप लगाते हैं, तो ये सुंदरता के लिए तो हल्दी है ही है। हल्दी को थो-, थोड़ी सी एक चम्मच हल्दी और एक चम्मच बेसन बराबर मात्रा में दही में मिलाकर अगर हम चेहरे पर लगाएंगे तो उससे भी चेहरे पर खूब निखार आएगा। तो ये तो सब हम फायदे की बात कर रहे हैं जो हल्दी के फायदे थे अब तक के। लेकिन अब बात आती है कि किन लोगों को हल्दी का यूज नहीं करना चाहिए। जिन्हें पीलिया है उन्हें हल्दी बिल्कुल भी यूज नहीं करनी चाहिए, क्योंकि ये उसके पीलिया को बढ़ा देती है, इसलिए हल्दी का यूज नहीं करनी है। जिन्हें पित्ताशय की यानी कि गॉल ब्लैडर की, किडनी की, जिन्हें स्टोन्स की प्रॉब्लम है, वो हल्दी का यूज ना करें, क्योंकि हल्दी में ऑक्सलेट्स होते हैं जो क्या होते हैं कि स्टोन्स को बढ़ाते हैं, इस वजह से इस, ये लोग हल्दी का बिल्कुल भी यूज ना करें। और साथ ही ये हल्दी क्या होती है, ये खून को पतला करती है, रक्त के थक्के बनने को रोकती है। तो इस वजह से जिन लोगों के खून बहता है, जिनमें, अ, जिनके नाक से या अदर पार्ट से खून के बहने की समस्या है, वो लोग हल्दी का यूज ना करें, क्योंकि ये रक्त को पतला करती है, उसकी जो क्लोटिंग होने से रोकती है, उसका थक्का बनने से रोकती है, तो वो लोग बिल्कुल भी उसका यूज ना करें। एक मैंने आपको बताया है कि जो जिनको जॉन्डिस है वो यूज ना करें, जिन्हें गॉल ब्लैडर की, अ, स्टोन्स है, किडनी की स्टोन्स है, वो लोग यूज ना करें। तीसरा, जिनको कहीं से भी खून बहता है वो लोग इसका यूज ना करें, क्योंकि रक्त प्रवाह को पतला कर देती है। और जो अनेमिक हैं लोग, जिनमें ऑलरेडी खून की कमी है, वो इसे यूज ना करें, क्योंकि ये क्या करती है कि जो हल्दी में curcumin है वो आयरन के कंजप्शन को शरीर में बढ़ा देता है, जिस वजह से ऑक्सीजन का लेवल भी कम हो जाता है और, और ब्लड के प्रवाह को भी ये मतलब ये घटाता है, उसको अच्छे से प्रवाह नहीं होने देता। अगर आयरन कम हो जाए ब्लड में तो रक्त का प्रवाह भी अच्छे से नहीं हो पाता, ऑक्सीजन के, ऑक्सीजन का जो स्तर है वो भी कम हो जाता है। तो जिन लोगों को आ, मतलब खून की कमी रहती है वो लोग तो इसका बिल्कुल भी यूज ना करें, क्योंकि ये आयरन को कंजप्शन को बढ़ाता है और जिससे आयरन की कमी हो जाती है शरीर में। और साथ ही ये इसमें बहुत सारे, अब इसमें क्या होता है कि हल, हल, जो हल्दी है वो हेल्दी क्यों है, क्योंकि इसमें vitamin C, vitamin B six और भी बहुत कुछ होता है, बहुत सारे तत्व होते हैं जो इसको मतलब जिस वजह से ये हेल्दी है हमारी बॉडी के लिए। बट ये किस क्वांटिटी में हेल्दी है ये आपको जानना जरूरी है। हमें किस क्वांटिटी में लेना है, हमें अगर स्वस्थ रहना है तो 500 मिलीग्राम से ज्यादा हल्दी पर डे नहीं लेनी है बिल्कुल भी।
और क्या कैसे यूज़ करना है इसे? अगर हमें, हम इसे दूध में यूज़ कर रहे हैं रात के टाइम तो हमें आधा चम्मच के करीब हल्दी दूध में डाल लेनी है उसको उबाल के। और अगर आप चीनी ना डालें तो ज़्यादा बेटर है, गुड़ या शहद का यूज़ कर रहे हैं तो वो थोड़ा दूध को ठंडा कर लें, उसके बाद ही शहद का यूज़ करें, उसको उसमें डालें और फिर वो पिएं। तो ये बहुत ही फ़ायदेमंद होगा आपके लिए। और साथ में 500 मिलीग्राम से ज़्यादा हल्दी सही नहीं है। और कोई भी ये जो मतलब अगर मैं ये आपको इन्फॉर्मेशन दे रही हूँ, ये इन्फॉर्मेशन आपकी सेहत के लिए है, लेकिन अगर किसी को किसी भी तरह की डिजीज़ है, कुछ है, तो बिना डॉक्टर की सलाह के आप बिल्कुल भी ना लें। और ये सिर्फ आपको अवेयर करने के लिए कि हल्दी के क्या फ़ायदे हैं, क्या नुकसान हैं। और एक इसका हम ये भी फ़ायदा बता सकते हैं कि ये जो ब्लड शुगर है उसको कंट्रोल करती है, उसके लेवल को कम करती है। पर जो डायबिटिक लोग हैं वो डॉक्टर की सलाह से ही इसे लें, क्योंकि जो ये ऐसे ना हो कि ब्लड शुगर लेवल जो ऐसे ज़्यादा मतलब लो हो जाए और पता ही ना चले। और अगर आप अगर ले भी रहे हैं तो आपको डेली ब्लड शुगर लेवल को चेक करना होगा कि वो आपका ज़्यादा लो तो नहीं जा रहा। अगर आपका ज़्यादा लो जा रहा है तो आप बिल्कुल भी डायबिटिक लोग इसका सेवन ना करें और डॉक्टर से पूछ के ही लें। तो एक तरफ से ये फ़ायदेमंद भी है ब्लड शुगर को कंट्रोल करने में, और साथ में इसका नुकसान भी हो सकता है अगर आप अवेयर होकर ना इसे लें, ब्लड शुगर चेक ना करवाएं और आप हल्दी लेते रहें तो उसका लेवल क्या है कि वो ज़्यादा लो जा सकता है जो ब्लड ब्लड शुगर का है। तो आप डॉक्टर की सलाह से लें और साथ में जो उसका लेवल है ब्लड शुगर का वो आप रोज टेस्ट करवाते रहें। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगती है तो आप मेरे चैनल को वॉच करें, लाइक करें, शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। और आपको अगर किसी भी तरह की कोई जानकारी चाहिए हमारे कमेंट बॉक्स में कमेंट देना बिल्कुल ना भूलें। Thank you so much.